हेलो एंड वेल्कम तो यूनीक क्रीटर्स सो एक क्विश्चिन वर 56 होगा यूपी एसी के सीसाट 2023 में जो पूछा गया था सीट नंबर ए में अगर आपको कोई डाउट होगा पूछना आप टेली एंस्टाग्राम पे पूच सकते हो स्टार्ट करते हैं इसका मतलब क्या है जो एक दिया हुआ है पहले देखेंगे इंटु Q जो है ये ग्रीटर देन जीरो है, ओके, सिंप्ली रेदिया P इंटु Q है, इससे बस इतना पता चलता है, कि P एंट क्यू जो है, ये कोई पॉजिटिव नंबर से हैं, जो आपस में मल्टिप्लाई होते हैं, जीरो से ज़्यादा आजाती है वैली, बट ये नहीं पता चलेगा, कि P जो है, वो बड़ा है Q से, या फिर Q बड़ा है P से, ये तो आपको बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, बट इतना जोड़ पता चलेगा, कि हाँ ये पॉजिटिव तो है, ओके, इस ते ये आपको दिख रहा होगा, कि P, कुछ लोगों को लगा होगा, साइड अप P, Q से बड़ा हो जाएगा, बट क्या होता है ना, यहाँ पर मैं P की वैल्यू अगर 2 है, ओके, और Q की वैल्यू 1 है, तो 2 स्कॉर मींस 4 इस ग्रेटर देन 1 स्कॉर 1, और Q की वैल्यू मैं 1 ही लूँ, राइट, सो माइनस 2 का स्कॉर भी 4 ही होगा, और Q 1 है जो की, माइनस 2 से तो बड़ा है 1, बट 1 का स्कॉर होगा कितना, सिर्फ 1, means 4 is greater than 1, P स्कॉर तो greater आ रहा है, Q स्कॉर से, बट P की वैल्यू जो है, वो ज्यादा नहीं है Q से, ओके, सो स्टेटमेंट 2 से भी हमें ये बिल्कुल भी नहीं पता चलगा है, फिर दोनों स्टेटमेंट मिला भी नहीं नहीं ना, फिर भी हमें ये तो बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, कि P greater than Q है, यहां पे answer simply क्या होगा, the question cannot be answered, even by using both these statements together, okay, so thanks for watching this video, like, share and subscribe, in the case you liked it, thank you.